Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. I hope everyone is fine and doing good. तो आज जिस टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं that is the Cripps Mission, और इस video के अंदर हम इस टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे और हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि Cripps Mission है क्या, और उसके बाद जो Cripps Mission के अंदर जो चीज़ें थी, जो प्रपोजल्स दिए गए थे, हम उनको डिस्कस करने वाले हैं। और उसके बाद उन प्रपोजल्स के ऊपर जो इंडियंस का रिएक्शन था हम उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन को डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसा कि आपको मालूम होगा कि there has been two world wars. पहली वर्ल्ड वॉर जो थी वो 1914 से लेकर 1918 तक थी, और जो दूसरी वर्ल्ड वॉर थी that was from 1939 to 1945। और बरतानिया जो था वो दोनों वॉर्स uh, का हिस्सा था। और दूसरी वर्ल्ड वॉर के दौरान बरतानिया को काफ़ी सेटबैक्स हुए, वो काफ़ी मुश्किलात फेस कर रहे थे। स्पेशली जो मिलिट्री थी उसको लेके वो काफ़ी परेशान थे और वो चाहते थे कि India के अंदर जो इंडियन मिलिट्री है वो भी वॉर के अंदर उसको इस्तेमाल किया जाए, उनको यूज़ किया जाए। तो इस वजह से इस इस बात को लेकर वो काफ़ी परेशान थे। और दूसरी बात ये थी कि India के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, यानी जो इंडियन लीडर्स थे या इंडियंस जो लोग थे वो खुश नहीं थे ब्रिटेन गवर्नमेंट से, यानी अंग्रेज़ों की हुकूमत से, और वो ये चाहते थे कि उनको अपनी हुक्मरानी दी जाए India की। यानी इंडियंस ये चाहते थे कि ब्रिटेन जो है वो इस मुल्क की जो हुक्मरानी है वो इंडियंस को दे दें। तो इस हवाले से इसी वर्ल्ड वॉर के दौरान 1942 में सर स्टेफोर्ड क्रिप्स को भेजा गया India के अंदर, ताकि वो जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसको कम किया जाए, ताकि जो इंडियन आर्मी है वो ब्रिटेन की तरफ से वर्ल्ड वॉर टू में पार्टिसिपेट कर सके, और जो उनके पॉलिटिकल India के अंदर जो सियासी मसाइल हैं उनको डिस्कस करने के लिए, उनके हल के लिए सर स्टेफोर्ड क्रिप्स को India में भेजा गया कि वो कुछ ऐसी इस्लाहात लाएं जिनसे India के अंदर जो पॉलिटिकल मसाइल हैं उनको हल किया जा सके। और सर स्टेफोर्ड क्रिप्स ने अपने प्रपोजल्स दिए जो वो इस्लाहात लाना चाहते थे ऑन थर्टी थर्टीएथ मार्च 1942, तीस मार्च 1942 को उन्होंने अपने प्रपोजल्स दिए थे।
जो जाने जाते हैं क्रिप्स के प्रपोज़ल। और इसी वजह से क्योंकि सर स्टेफर्ड क्रिप्स ने ये प्रपोजल्स दिए थे तो इसका नाम Cripps Mission है और इसको इसी नाम से जाना जाता है। So let's discuss those proposals which were given by the Stafford Cripps. तो सबसे पहला जो प्रपोज़ल उन्होंने दिया, क्योंकि इंडियंस अपनी हुक्मरानी चाहते थे India के अंदर और वो चाहते थे कि हमारी ख़ुद की हुक्मरानी हो, यानी इंडियन जो है वही India के ऊपर हुक्मरानी करें। तो इसी हवाले से और जो आइनी मसाइल थे, यानी कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड मसाइल थे, ख़ास करके हिंदू इंडियंस हिंदूज़ के साथ और मुसलमानों के दरमियान के पावर किसको दी जाए, सूबे हों या फिर मुसलमानों का अलग मुल्क बनाया जाए, हिंदुओं का अलग मुल्क बनाया जाए, क्योंकि मुसलमानों की यही डिमांड थी और हिंदूज़ चाहते थे कि India को ना तोड़ा जाए और कांग्रेस को उसकी हुकूमत दी जाए और मुस्लिम लीग को कुछ भी इस तरह का ना दिया जाए, क्योंकि हिंदूज़ ये समझते थे कि कांग्रेस ही जो है वो ही इंडियंस की रिप्रेजेंटेशन करती है। तो सर क्रिप्स, स्टेफर्ड क्रिप्स ने जो प्रपोजल्स दिए उनमें सबसे पहले सबसे पहला जो प्रपोज़ल था वो ये था कि a constituent assembly consisting of Indian representatives shall be formed at the termination of the war. उन्होंने कहा जब ये जंग ख़त्म हो जाएगी तो उसके बाद India के आइन बनाने के लिए, India का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए एक असेंबली तश्कील दी जाएगी। पहली बात उन्होंने अपने प्रपोजल्स में ये कही। दूसरी बात उन्होंने कही कि the Union of India will be given dominion status, यानी डोमिनियन स्टेटस वो होता है जिसमें एक मुल्क अपने ऊपर हुकूमत खुद करता है, लेकिन उसका हेड ऑफ the state जो होता है वो ब्रिटिश क्वीन या ब्रिटिश किंग जो होता है वो उसका head of the state consider किया जाता है। तो ये डोमिनियन स्टेटस होता है। जिस तरह आजकल अगर हमारी अपनी बात देखें तो Pakistan की अगर हम बात करें कि हेड ऑफ द गवर्नमेंट तो प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन हेड ऑफ द स्टेट जो है वो है प्रेसिडेंट। तो India के अंदर भी जो Cripps Mission मिशन के अंदर जो प्रपोजल्स दिए गए थे उसके अकॉर्डिंग ये था कि India जो है that will be the dominion, उसका जो स्टेटस होगा that will be dominion status. This implied complete internal independence within the framework of the British Commonwealth. और उन्होंने कहा कि ब्रिटिश के अंडर रहते हुए उनको जो अंदरूनी मसाइल हैं आ, उनकी पूरी आ, जो है वो इख्तियारात दिए जाएंगे इंडियंस को। तो दूसरी शर्त ये थी। और दूसरी बात जो प्रपोजल्स में कही गई थी Cripps Mission, सर क्रिप्स के प्रपोजल्स में वो ये थी कि India जो है वो डोमिनियन स्टेटस होना चाहिए, वो ब्रिटिश क्राउन के अंडर ही काम करेगा, उसके जो अंदरूनी मसाइल हैं उनमें ख़ुद मुख्तारी दी जाएगी, जो इंडियंस जो उसके ऊपर हुकूमत करेंगे।
तीसरी बात, जो प्रिंसली स्टेट्स, प्रिंसली स्टेट्स वो स्टेट्स थी जो छोटी छोटी स्टेट्स India के अंदर थी, that were almost 500 plus states थी India के अंदर। जो प्रिंसली स्टेट्स थी उनका खुद का वो उनका राजा होता था जो उनके ऊपर हुकूमत करता था, या उनका अलग से बादशाह होता था। वो आज़ाद इस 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 हैसियत से थी कि वो वो कुछ पैसे जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को पे करते थे और वो अपने ऊपर जो है वो ख़ुद ही हुक्मरानी करते थे और जो इंटरनल अफेयर्स थे वो ख़ुद ही देखते थे। तो उनको प्रिंसली स्टेट्स कहा जाता था। That were almost 500 plus princely states. और तीसरी शर्त ये रखी गई Cripps Mission में कि जो प्रिंसली स्टेट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशन जब बनाया जाएगा, so the princely state will also be given representation in the constituent assembly. जो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी जो कानून बनाने वाली आ, कानून बनाने वाले लोग होंगे, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहलाती है, उसमें जो है प्रिंसली स्टेट्स की भी रिप्रेजेंटेशन होगी, यानी प्रिंसली स्टेट्स की रिप्रेजेंटेशन भी उसमें दी जाएगी, यानी प्रिंसली स्टेट्स का भी आ, कोई ना कोई फ़र्द उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का हिस्सा होगा। तो तीसरी आ, तीसरा जो प्रपोजल था वो ये था। और चौथा प्रपोजल ये था, the British government shall be responsible for the implementation of the constitution, यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएगी, जो वॉर के बाद जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई जाएगी और वो जो भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाती है उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट करवाएगी, उसकी जिम्मेवार वो होगी कि वो उसको इम्प्लीमेंट करवाए। The provinces will be given a right to opt out of the proposed Indian Union or retain their present status and join the freedom under the new constitution at a later stage. और India के अंदर जो सूबे थे उनको ये इख्तियार दिया जाएगा, उनको ये इख्तियार दिया जाएगा कि वो वो जो है आ, उस उस जो इंडियन यूनियन होगी, जो इंडियन गवर्नमेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन जिसका बनाया जाएगा, उन प्रोविंसेस के पास ये इख्तियार होगा कि वो उसका हिस्सा बनना चाहते हैं या नहीं बनना चाहते हैं। और उनके पास ये भी इख्तियार होगा कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बन जाए और उसके बाद जो है वो उसमें पार्टिसिपेट करें। इसका मतलब ये हुआ कि India को ये तोड़ने की बात ही थी, क्योंकि अगर एक एक सेंट्रल गवर्नमेंट बनाई जाती है according to the Cripps Mission, Cripps proposals के अकॉर्डिंग अगर एक सेंट्रल गवर्नमेंट बनाई जाती है जिसका कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाया जाता है, लेकिन प्रोविंसेस को ये इख्तियार दिया जाता है कि वो इसको ज्वाइन करें या ना करें, ये उनकी खुद की मर्ज़ी है। तो this was the fourth proposal by the Cripps. और उन्होंने कहा था कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी और उसके अकॉर्डिंग जो India के अंदर हुकूमत बनेगी और जो यूनियन बनाई जाएगी, यानी जो जो एरियाज़ उसके अंदर होंगे, उसमें जो प्रोविंसेस हैं India के अंदर, उनके पास ये इख्तियार होगा कि कोई प्रोविंस अगर ज्वाइन ना करना चाहे तो वो नहीं करेगा, अगर करना चाहता है तो वो कर सकता है, और अगर कॉन्स्टिट्यूशन बन जाए और उसके बाद करना चाहे तो भी उनके पास ये इख्तियार होगा। Number five, election of provincial assemblies will be held after the end of the war. जब वॉर ख़त्म हो जाएगी तो इलेक्शंस होंगे, जो प्रोविंसेस हैं सारे उनकी जो असेंबलीज हैं उनके इलेक्शंस होंगे, और provincial assemblies will elect members of the constituent assembly. और जो प्रोविंशियल असेंबली है, जिस तरह हमारे यहाँ मुल्कों सूबों की जो ख़ुद की असेंबलीज हैं, सिंध असेंबली है, पंजाब असेंबली है और के पी के असेंबली है, बलूचिस्तान असेंबली है, तो जिस तरह India के अंदर जो बंगाल प्रोविंस था, बिहार था और पंजाब था, ये जो प्रोविंसेस हैं इनके प्रोविंसेस के इलेक्शंस कब होंगे? जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो जाएगी, और उसके बाद वो जो असेंबलीज़ हैं वो ख़ुद इलेक्ट करेंगी अपने मेंबर्स जो हिस्सा होंगे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, कॉन्स्टिट्यूएंट जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगी, जो आइन साज असेंबली होगी, जो आइन बनाएगी, उसमें उनके भी मेंबर्स होंगे और वो इलेक्शन के बाद होंगे। और वो क्या होंगे? One tenth of their respective strength, और वो वन टेंथ होंगे उनकी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग जो भी वन टेंथ नंबर बनता है उनकी रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो आइन बनाएगी वर्ल्ड वॉर टू के ख़त्म होने के बाद। और ये थी पांचवा जो प्रपोजल था। और ये छठा प्रपोजल क्या था? The British government will continue to run Indian affairs till the termination of the war. जब तक वॉर ख़त्म नहीं हो जाती और जब तक वॉर चलती रहती है तब तक जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो ही India पर हुकूमत करती रहेगी। और सातवां प्रपोजल ये था, any proposal regarding amendments in this plan shall not be entertained, the plan shall have to be accepted or rejected in totality. उन्होंने कहा कि अगर India की जो सियासी पार्टीज़ हैं, स्पेशली इंडियन नेशनल कांग्रेस और ऑल India मुस्लिम लीग, उनको ये प्रपोजल्स कबूल हैं तो ठीक है, तो ये पूरे के पूरे कबूल करने पड़ेंगे, इनमें कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा। या तो आपको ये एक्सेप्ट करने हैं या रिजेक्ट करने हैं। आप ये नहीं रिकमेंडेशन नहीं दे सकते कि ये जो ये पॉइंट जो है इसको चेंज किया जाए और उसके ऊपर इसके यहाँ ये पॉइंट लगाई जाए। या तो आपको ये कबूल है या आप इसको रिजेक्ट करते हैं, ये आपके ऊपर है। So these were the seven proposals by the Cripps. Sir Stafford Cripps जो है उन्होंने ये uh, सात प्रपोजल्स दिए थे India के अंदर जो पॉलिटिकल मसाइल थे, जो सियासी मसाइल थे, उनके हल के लिए।
मेजर इंडियन पार्टीज़, उसके रिएक्शन क्या हुआ उसका? उसका रिएक्शन ये हुआ कि India के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ थी वो दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, एक थी मुस्लिम लीग और दूसरी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस, और उन दोनों पार्टीज़ ने रिजेक्ट कर दिया क्रिप्स प्रपोजल्स को। उसकी वजूहात क्या थी उनको समझने की कोशिश करते हैं। कांग्रेस ने कांग्रेस ने इसे रिजेक्ट क्यों किया? कांग्रेस ने इस वजह से रिजेक्ट किया था कि कांग्रेस ये नहीं चाहते थे कि India को तोड़ा जाए। पहली बात तो ये थी। The Congress despised the Congress despised the prospects of India's disintegration which the formula apparently promised. क्योंकि जो क्रिप्स प्रपोजल्स थे उनमें ये बात कही गई थी कि प्रोविंसेस जो हैं वो उनकी मर्ज़ी है कि वो इस यूनियन यानी इस जो गवर्नमेंट बनाई जाएगी उसका हिस्सा हों या ना हो। अगर हिस्सा नहीं होंगे तो इसका मतलब वो अपनी खुद गवर्नमेंट चलाएंगे, यानी India को तोड़ा जाएगा। तो ये जो बात थी ये कांग्रेस को एक्सेप्टेबल नहीं थी, इस वजह से उन्होंने इन प्रपोजल्स को रिजेक्ट कर दिया। और दूसरी बात कांग्रेस को ये पता थी कि कि the Congress knew that the government was under great stress due to her war engagements and it was a golden opportunity to build pressure on her to quit India. और उन्होंने ये समझा कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है वर्ल्ड वॉर टू की वजह से, और वो कांग्रेस ये चाहते थे कि ब्रिटिश जो है, अंग्रेज़ जो है वो India से चले जाएं और हुकूमत कांग्रेस के हवाले करके जाएं। तो इन दो वजूहात की बिना पर उन्होंने इन प्रपोजल्स को रिजेक्ट कर दिया। मुस्लिम लीग ने क्यों रिजेक्ट किया? The Muslim League rejected the plan simply because it stood as the federal India. Muslim League ने इस वजह से रिजेक्ट किया कि उन प्रपोजल्स में ये कहा गया था कि एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई जाएगी, उसका एक कॉन्स्टिट्यूशन होगा और वही India के ऊपर हुकूमत करेगी। तो मुस्लिम मुस्लिम लीग की सिंपली ये डिमांड थी कि मुसलमानों का एक अलग मुल्क बनाया जाए, क्योंकि इस इन प्रपोजल्स में फेडरल जो है फेडरल India की बात की गई थी, यानी एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, जिस तरह आज Pakistan के अंदर एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और उसके चार प्रोविंसेस हैं। क्यों India के अंदर भी यही बात हुई थी कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी जिसका कॉन्स्टिट्यूशन एक होगा। तो मुस्लिम लीग सिंपली ये चाहती थी कि दो स्टेट्स बनाई जाएं, एक मुस्लिम स्टेट और दूसरी हिंदू स्टेट। मुस्लिम स्टेट यानी Pakistan की उनकी डिमांड थी, इस वजह से उन्होंने इस जो ये जो प्रपोजल्स थे उनको रिजेक्ट कर दिया। So this was all about the Cripps Mission. और Cripps Mission में यही था कि जो सर स्टेफर्ड क्रिप्स ने जो प्रपोजल्स दिए थे, this was all about them. So I hope this video will help you in understanding the topic. So thank you so much. अल्लाह हाफिज़।